आज हम बिजिस आप सिल्क वार्म के बारे में अध्यान करेंगे यह अध्या है बीएसी सेकंड यह के थर्ड पेपर एप्लाइट जूलोजी और माइक्रोबाइलोजी के अंत्रगत युनिट फस्ट से लिया गया है कि अबिजी कि विएसेँ उसरी। बारे मेपदी in tropical regions such as South East Asia, the maggot disease, pavarine, polyhydrosis and K3 are the diseases which are cause severe damage to the industry. The poisoning by the tobacco and mascardine is also reported to be harmful but is not very common. The agriculture industry is also reported to be in tropical regions such as South East Asia, the maggot disease, pavarine, polyhydrosis and fletchery. इस उद्वयों को खृत्वी पहुँचाती है। जबकि तंबाकू और मसकारडीन का विसेला प्रभाव भीश उद्वयों के लिए हानिकारक होता है। किन्तु ये ज़्यादा सामानिय नहीं है। सबसे पहले हम देखते हैं, Magot disease, 6. Mugod disease This disease is caused by Tricholiga survivor A fly belonging to the older Deptera and family, Tahkinidae It is distributed throughout India, Japan, Korea, China, Vietnam, and Thailand. The presence of milky white cylindrical eggs on the skin of silkworm larvae is a symptom of this disease. The number of eggs laid by the fly on a silkworm larvae varies from several to more than 50, but usually they are 2 to 3. After 30 to 40 hours of the egg laying, maggot is formed inside the egg cell. Now this maggot makes a hole on the ventral side of the egg cell and on the skin of the silkworm. Thus, maggot penetrates into the body of the silkworm larvae and starts eating the tissue of the larvae. When the maggot penetrates into the larval body, the big black mole is formed on that part of the skin. The segment in which maggot exists swells up. Now this is called the बच्व मार्वेट गस्ट मैस् इस्प्य चिरवे स्वप्य धिर अच्वील उत्स कुभेट्यों टी बनाओ सीडिक अचन व्त कुझ मार्व giving me A number of natural enemies like parasite, insect, fungi are known to control the population growth of T-sorbulence. The avoidance of the entry of this fly into the rearing rooms of the silkworm is the only means for the prevention of this disease, for which nets are fixed round the window. Cereculture Industry में सबसे पहला जो रोग है, वह मेगट डिजिस के लाता है, मेगट रोग जो होता है, वो ट्राइको लिगा, सौर्बिलेंस नामक मखी के द्वारा होता है, यह मखी डिप्टेरा आर्डर के अंतरगत टेकिनिडी कूल में आती है, इसका वित्रण बारत, जापान, कोरिया, चीन, वियताम और थाइलेंड में यह पाई जाती है, सिल्क वॉर्म की सते पर, बेलन के आकार के, सपेद, दूद के समान, दब्मों का पाया जाना, इस रोग का लक्षा है, इस मक्की के दिये जाने वाले अंडों की संक्या, सिल्क वॉर्म लार्वे के अनुसार भिन भिन होती है, वो कहीं से लेकर पचास तक हो सकती है, लेकिन सामन त्या यह दो से तीन होती है, तीस से चालिस गंटे के पस्चात, अंडे देने के तीस से चालिस गंटे के पस्चात, इसमें से मैगट बनता है जो एग सेल में इसके एग सेल के अंदर 30 से 40 गंटे के भीतर मैगट बनता है अब ये मैगट एक छिद्र होल करता है एग सेल की अधर सतय पर छेद करके सिल्क वार्म के भीतर गुश जाता है मैगट सिल्क वार्म में जिस स्थान से गुशता है उस स्थान पर से टीशू को खाना प्रारम करता है जहां से मैगट गुशता है वहां पर एक बड़ा काला तील के रूप सरंचना केटरपिलर की सतय या लार्वी की सतय पर छोड़ के चला जाता है जिस सेग्मेंट के भीतर मेगेट रहता है वे सूज जाता है उसमें सूजन आ जाती और मुर जाता है जिसके कारण जो अटेक्ट करने वाला लार्वा है वो इनक्टिव हो जाता है और लुज़ेस एपिटिटी सामनत्या चोते और पांचवे स्टेडिया पर ये मेगेट अटेक्ट करता है लार्वा जब चोते स्टेडिया पर अटेक्ट करता है तो ये लार्वा कुकुन मिनासे ने पहले ही मर जाता है जो पांचवे स्टेडिया पर अटेक्ट करता है वो कुकुन तो बनाता है लेकिन प प्राकरतिक शत्रू और पेरासाइट्स परजी भी होते हैं इंसेक्ट्स फंगाई जो है इस कि टी स्वार्बिलेंस जो फ्लाइए उसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हैं जो रियरिंग रूप्स है उन रियरिंग रूप्स है इस मकी के प्रवेश को रोकने के लिए खेर के पर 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 दे लगा कर इसको रोका जा सकता है तैस दूसरा रोग है पाबेराई This is one of the worst disease of the Silkworm, Sariculture was once damaged by this disease in all the countries involved in this industry, but some countries have overcome this disease and succeed in getting faberine-free-silkworm eggs for rilling cocoons Noceoma, Bomb hypothesis, Nagyalli. angi君 WiFi Kitaackajktogoi publishing takes place through the mouth of the larvae at the time of feeding or through the mother's womb when new spores are formed in the tissue of the alimentary canal of the silkworm they are discharged with the facebook and make a source of infection when the sports इंहें एंपड़िक्टिज उयुके। इन टेप्टिज लेए पॉर हम इनुके। अनुकेट नभाग प्रोग झेवास, आद अनुकेटा जग ओ बीजिए विजिए चेटेगांगि ओ डेपने से gift. further they enter into the blood and swim in it they are distributed throughout the host skin attacking various tissue especially the fat bodies and organs excluding chitinous tissue and nucleus of the cells when the hypoderm is attacked and its cell die the affected part becomes black due to the formation of the melanin inside the body the milky white spots or the marks are observed on the silk line or the surface of the elementary canal in the case of severe infarction of the eggs the whole of the yuki nearly gets filled with the microorganism resulting in their eggs death whereas in case of a slight infection the eggs hatch but the larvae carrying impacts and die at the third mouth without making cuckoo the disease larvae show the later inclination towards the food and exhibit irregular and differential growth resulting in the formation of the small larvae of different size they become tardy shrunken and molt quite late and finally die और कुकून तियार कर चुके हैं नोसेमा बॉंबिनिस लागेली जो की माइक्रोस्पोरिडा के अंदर कर आपता है इस रूप का कारक होता है इस का इनफेक्शन मुह से लार्वय के मुह से पोशन करते समय या फिर मदर्स की ओवरी से होता है जब नए स्पोर्ट बनते हैं एलिमेंटरी के नाल्स में और बन दिस्चारज विजी फ्रीशन में नए स्पोर्ट बनते हैं जो उसके फीस के सवरा बार निकल दे जाते हैं और वो दूसरे केटरफिलर के द्वारा या दूसरे लालव के द्वारा खा लेने पर उनमें इंफरक्शन हो जाता है जब स्पोर्स सिल्क वार्म के डाइजस्टिव ट्रेक्ट में पर्वेश करता है तो उसके अंदर के दो नूकलिस होते हैं और उसी समय ये डिवाइड होकर के चार नूकलिस वाला हो जाता है और उसमें से पोलर फिलामेंट्स बार के और निकल जाता है यह उसके बाद में blood में प्रवेस करके उसमें तैरने लगता है और उस लार्वे के पूरी body में पूरे सरीर में फैल जाता है fat bodies में, cutaneous tissues में और कोशिकाओं के केंदक में जब हाइपोडर्म को आक्रमित किया जाता है तो उसकी कोशिकाओं मर जाती है और जो affected part या प्रभावित भाग होता है वो काले रंग का हो जाता है maliline के निर्मान के कारण सरीर के बितर milky white spots और mark बना देता है इलिमेंटर के नाल की सरफेस पर severe या तिव तेज संक्रमन होने के समय होल योर की near gets filled with the microorganism से बढ़ जाता है जिसके कारण उस लार्वे की death हो जाती है लेकिन हलका संक्रमन होने पर एग से निर्मोचन तो होता है लेकिन लार्वा जो होता है उसमें infection होता है इसलिए वो मर जाता है तीसे निर्मोचन तक आते आते बिना कोकुर निर्मान के ही इस डिजीज लार्वे शो लिटिल इनिकलेशन तो आज फूट और एंग्जिबिट इर्रेगूलर इंडिफरेंसल ग्रोथ रसल्टिं इन देपारमेशन आप स्माल लार्वे उप डिफरेंट साइज खाने के और एनियमित गती विद्यो के कारण इससे संक्रम्मित होने पर छोटे आकार का लार्वा निकलता है दे बिकम टार्डी ठके हुए शिकुडे हुए और मोल्ड क्वाइट लेट देरी से निर्मोचन करने वाले जो अंतुन मर जाता है countur measures against febrine, if the infection occurs at the embryo stage, the larvae die in the third moulting stage as already mentioned so during the rearing and rilling cocoon, it is very important that the febrine NOP- ARE USED the infection by the par Connie should be strictly avoided at any stage of the life history of the silkworm for rearing in order to get the healthy eggs. Therefore, it is essential for the prevention of pavarine that the tools used and the rearing houses should be kept pre-prong pavarine germs. The following measures may be applied. First, examination of the mother moths. All the mother moths producing eggs should be carefully examined one by one and the eggs led by the healthy moths only be taken for the further use. The unqualified eggs should be burnt away. Second, forecasting and correcting examination in order to make the pavarine examination more reliable, the forecasting and correcting examination are carried out for the eggs of the seed cuckoes. The materials employed for forecasting examination are the excrement of the mature larvae, lead-mount larvae, dead larvae, cocons, pupae, moth accelerated the emergence out of cocons. For the correcting examination, a few eggs of each reproductive eggs batch are taken and incubated and thus, emerged larvae are used as the material for the germination of the pavarine germs. Pavarine ko rhokne ke hua hai. अगर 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 बुरूना वस्ता में संक्रमन हुआ है, तो लार्वे मर जाते हैं, तीसरे निर्मों चंत तक आते आते हैं, जसा कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं. इसलिए देख्वाल और रिलिंग के समय यह बहुत मैत्पूर्ण है, कि जो पेबराइन मुक्त अंडे हैं, उनका ही प्रियोग के जाएं. पेबराइन युक्त अंडों को पूर्ण तया परतिबंदित कर देना चाहिए, या या से हटाना चाहिए. चाहिए सिल्क पॉर्म की जो लाइफ हिस्ट्री है, वो प्रभावित नहीं हो. और केवल स्वस्थ अंडों को ही रियरिंग और रिलिंग के लिए प्रियोग में लाया जाना चाहिए. पेबराइन को रोकने के लिए, जो उपकरण काम में लाया जाते हैं, उन सभी उपकरणों को रियरिंग हाउस में पेबराइन मुक्त कर दियाना चाहिए. कि सारे उपकरण जो है पेबराइन के जर्म से मुक्त हों. इसके लिए निमने उपाय काम में लाया जाते हैं, सबसे पहला है मदर मौत का परिक्षान. जितने भी मदर मौत अंडे उत्पन कर रहे हैं, उनका साब्धारिम पूर्पर परिक्षान कर, एक एक वन बाई वन परिक्षान करके, यह सुनिच्चित कर दिया रहना चाहिए, कि जो सुष्ट मौत हैं, वो ही अंडे दे रहे हैं, और उनी को आगे के लिए प्योग में लाया जाना चाहिए, जो भी अन्कौालिफाइड एक्स होते हैं, उनको जला देना चाहिए, दूर्बे जाके लिए, सेकंड, फोर्कास्टिंग अन करेंक्टिंग एक्जामिनेशन का, एक्स और सीड को कुँझ के लिए प्रियोग में लाया जाना चाहिए, फोर्कास्टिंग के लिए जो भी मटरियल काम में लाया जा रहा है, एक्सक्रिमेंट अप दे मैचुर लार्वी, लेट मॉल्टिंग लार्वी, डेड लार्वी, और कुकरन प्यूपन मौत्र अचिलेरेट टू इमर्ज आउट को कुकून्स, करेक्टिंग एक्जामिनिशन के लिए, कुछ अंडों को लेकर, पर्तिक जनन में भाग लेने वाले अंडे के बैच लेकर, उन्हें इंक्यूबेट करके, उनमें से लार्वे निकाल करके, उसको एक्जामिनेशन पदार्थ के रूप में काम में लेकर, पेबराइन से मुक्त का परिक्षन कर लेना चाहिए, . The esports of bearing may survive for a number of years in the ordinary type of rearing room if, the environmental condition is humid. Therefore, the rearing room, stools and other utensils should previously be cleaned and washed to remove the olmas, DR. इस्टीर अंच्ड्री कार्च對 कार्सान आफ्याय स्टी क् eerste लिंग आफ्याव्यजिज के लिड कार्च Nhवक्ष विव गड्यारो, इड़ोंगरो, देधितो लिड़ो, फिडिफ्टी के लारी। क्रेंट स्टीम्स फौर यैसान को बाहन को को रोखने अऱट आने के लिह जो प्रेबरायन की शौर से होते हैं ये पेबरायन की स्प Peninsula जो सामनिय रेरिंग रूम्स की प्रयावने प्रस्तितियों में यदि आधरता पाई जाती है तो ये कई वर्सों तक जिवित रह सकते हैं इसलिए जो रेरिंग रूम्स है उसके उपकरण है और उसके जो बरतन है उनको साफ कर देना चाहिए या अच्छी तरह से धोलेना चाह जिए ताकि वे पेबराइन डिजीज से मुक्त अंडे लार्वे प्यूपे और मौत का परिवर्दन कर सके हैं जितने भी मरिवे कुकूंस हैं फीसेस अब दी लार्वे है उसको अच्छी तरह से नस्ट कर देना चाहिए तब पेबराइन के स्पोर्स को नस्ट करने के लिए दो परतिसत फॉर्मलीन में 30 मिनिट तक या 5-5% सब्लिमेंट को 5 मिनिट तक कलोरिनेटेड चूनने के 5% आदि गंटे के लिए 30 मिनिट के लिए या करेंट स्टीम होती है उसको 30 मिनिट के लिए और गर्मी का दूप का 7 गंटे के प्रयोग के द्वारा प्रबराइन मुक्त बाता वन त्यार करने चाहिए Care on rearing silkworm The tendency of the infection by the pebberine sports has been observed to occur more when silkworms are reared in dry and cool conditions than in hot and wet conditions. If the larvae period becomes longer, the infection of the pebberine is severe. So care should be taken on these points during the course of the selection of the street cookbook by the errors. जब silkworm के सूखे और ठंडी इस्तित्यों में परिवर्दन किया जाता है तो इसके संक्रमन की संभावना बढ़ जाती है इसलिए इसका प्रियोग गर्ण और वेट कंडिशन में क्या जाना चाहिए If the larvae period becomes longer, अगर larvae का समय लंबा चलता है इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए तीसरा जो डिजेज है वे तीसरा डिजेज केलाता है polyhidosis in silkworm 3 types of polyhydrosis are found in silkworm Nuclear polyhydrosis Intestinal cytoplasmic polyhydrosis and intestinal nuclear polyhydrosis 1st nuclear polyhydrosis is a geyserai jaundice. It is caused by a kind of virus which forms polyhedra in the nuclei of the cells of the fatty tissue, dermal tissue, muscles, tracheal membranes, basement membranes, epithelial cells of the mid-gut and the blood corpuscles. The polyhedra are commonly hexagonal and rarely tetragonal in shape, containing large number of virus in them and the polyhedra forms the wide pus after they are released into the body plate. The virus present inside the polyhedra maintains its pathogenic power for a number of years in the rearing room, but the isolated virus loses its pathogenic power in a period of short time. The larvae infected by this virus becomes inactive and lose aptitude and the membrane between the segments swell up. Further, the whole body swell up showing the loose skin. In the last phase of disease, the body becomes purulent and the skin becomes tender from which pus leaks out. The larvae in this phase crawl, round up and down and finally die. The infection of geceri occurs through the mouth of the larvae and the wound of the skin and the induction under extremely adverse condition, cold treatment, heat treatment and chemical treatment. Nuclear polyhedrosis which is the cause of vigorous the virus which is the virus which is the cause of the virus. । आधार एक जिल्ली, एपितिलियल कोशी का, जो मिडगट की है और ब्लड कार्पूसल्स की है, उनके केड्रक में ये पोलिहेड्रा निरमान करने का कारिय करता है। यह जो polyhedral बनाता है वह सामानत्या 60 कवणिय हो सकता है या पिर बहुत कम चत्तुस कवणिय आकार का होता है polyhedral में सपेद पस या मवाद भर जाती है जो सरेड के उत्तक द्रिव्यों में मुक्त कर दे जाती है पॉली हेड्रा में पाए जाने वाला वाइरस इसकी रोजिनक अवस्ता को बनाई रखने का कारिये कही वर्सों तक कर सकता है देख बाल करने वाले कमरे में बड़ वाइरस को यह दी आइसुलेट कर दिया जाए तो उसका पैथोजिनिक पावर बहुत छोटे समय में ही नस्थ हो जाता है जो संक्रमित लार्वे होते हैं इस वाइरस के द्वारा वह अक्रिय हो जाते हैं एपिटिटी लूज कर देते हैं और उसकी मेमरें उसके खंडो कोड़ा का पूरा सरीर में सूंजन आ जाती है और इसो के डीली हो जाती है इस रोक के अंतिम हैं जो होता है D object होटी तुरूलन डूजाती है इसकी आघेंडर हो होता है मुख के लार्वी के मुख द्वारा होता है यह इस किन पर पाई जने वाले गवों का ऊंपने के ऑर फोर मेजर्स फस्ट रेरिंग रूम स्टूल्स एल यूटेंसिल शुट भी वास्ट इन क्लीन दिसिंफेक्ट सेट रेशम के कीड़े की एकबाल करने वाला जो कमरा होता है उसके उपकरन बर्तनों को अच्छी तरह से दो लें साफ कर लें और संक्रमिट कर दें दा हाइली नुटिटिव मल्बेरी लीव सुट बी गिवन सफिसेंटली टू दा इन्फेंट लार्वी ता फ्रेस एर सुट बी सर्कूलेटिटिद इन दर येरिंग रूम इस्पेशली इन दी फिफ्ट स्टेडियम जो उच्छ पोसंड मान वाली सैतूत की पत्या है वह प्रय प्रवायत होती रहे ये बात का भी सुनिस्चित की जाए और कमसे कमसे पांचवे स्टेडियम में तो सुध वायू कमरे में प्रवायत की जाने आवशक है दा हाई टेंप्रेचर लो टेंप्रेचर और हाई मॉस्चर कंटेंट शुट बी आवड़े इस्पेशली दूरिं द आपमान उच अधरता जैसे परियावर्णिय कारकों से उसको बचाये रखें दिजीज लार्वी और डेड़ बोड़ी शुट बी रिमोड और रूम डिसिंफेक्टेट कंटेट बाई 2% फार्मली जो बीमार लार्वे हैं या मरे होई श्रीर वाले उनको तुरंथ हटा दिय जाए और कम्रे को दो परसेंट फार्मलीन से पूर्ट या संक्रमिज कर दिया जाए दा सिल्क वाम शुट बी रियर्ड केरफुली तो दे में नोट सफर फ्रॉम दा बाउंड ऑप स्कीन जो सिल्क वाम होता है उसकी अच्छी तरह से देख वाल कोई जाए ताकि वो किसी भ three heat are formed in the cytoplasma of the midgur cells but in a few causes they are formed in the goblet too the polyhydra of this disease contains plenty of viruses the infected cells of the midgur rupture and polyhydra release into the gut the faces excreted becomes whitish containing plenty of polyhydra the symptoms of this disease are the occurrence of the translucent cephalothorax and shrinkage of the body size but in the advanced phase the larvae excrete white colored loose faces the body fluid of the diseased larvae remains in the normal condition the mode of infection of this disease and counter measures are similar to those of the nuclear polyhidrosis intestinal cytoplasmic polyhidrosis polyhidra of the blood-carous bacteria can cause blood-carous uh उसमें बहुत सारे वायरस पाई जाते हैं यह संक्रमित वायरस के जो सैल्स होते हैं वह आहर नाल के अंदर मुक्त हो जाते हैं और फिस के साथ में बाहर निकल जाते हैं यह वायट इस कंटेनिंग पॉली अपदी पोली हैड्राप मुटकर बोулorf है बोली साइस हो जाती है और इसके एडवानस फेस में जो लार्वा यह वायिट कलर और última फीसेज को एक्स्रीट करता है बोल्डी फिलीड में डिजीज लार्वी पाई जाते हैं सामाने प्रिश्टित्यम में इसका हम जो मोड ओव इंफेक्शन है जो पहले वाला जो हमने पड़ा है है नुक्लियर पॉली ह siitä सवा इस इसमraz मोड ओप इंफेक्शन पहके जाता है थार्ड इंटेस्टिन नुक्लियर पॉली हेड़् थे लाता है इन बिस दीज वारस में फली हेटरा इंसाइट श्रीजें अपट्रीज दिसमें अप्राइड जो तामोड फिंफक्षान गांटर मिजए साथ सीमिल डोज इनुकेल पोली हैड्रोस इंटेस्टीनल नुक्लियर पोली हैड्रोसिस में वैरस अपने पोली हैड्रा को मद्य घट की बेलनाकार कोशिकाउं की कोशिका तरी पोली आफ़ी बनाता है जो पोली हैड्रा बनते हैं उसका ईका पोलीहाड्रा बड़े आकार का थानि इस रोग में इसका सिपेल По Cell doing तोन हो जाता है इन्हें डाइंया हो जाता है इसकी रोक का intestinal nuclear polyhydrosis का संक्रमन भी nuclear polyhydrosis की भाती होता है और इसे रोकने के मेज़ूर भी nuclear polyhydrosis के समानी है बरतनों को साप रखके अच्छी मलबेरी लिप्स को खिला के तापमान की उचितम प्रिस्तितियों से बचा करके रूम को 2% फोर्मलीं से साफ करके और अच्छी तरह से सिल्क वॉर्म के देखवाल के माध्यम से इनसे बचा जा सकता है नेक्स डिजीज इसम्हें फ्लैच्री है फ्लैच्री इस जनेटिक नेम पर सब मूर्च देखाये चेकेंजिश Care cases of which wrought due to the attack of bacteria, Fletcheri may be divided as Infectious Fletcheri caused by a kind of virus. The various symptoms of Fletcheri are Lose of Abitity, Translucent Cipelothorax, Vomiting and Diarrhea, but the real diagnosis can be made after the microscopic observation of the virus. The pathogen of this disease is Sparical Virus which does not form polyhydra in the body of the silkworm larvae. The virus multiplies in the tissue of the mid-gut and is released into the gastric joists and is excreted along with faces which is the source of infection. The virus infects the larvae of the silkworm only. Counter Measures Resistant silkworm races should be selected. Rearing roots to utensils should be well infected. In order to maintain good health of the silkworm, Highly qualified mulberry leaves should be provided. Favorable conditions like temperature and humidity should be maintained in rearing rooms. Faces, diseased larvae and dead bodies should be peeled in the compost. Some of the chemicals like hydrochloric acid, formalin, chlorinated lime may be used as the disinfectant for the virus. When the pressure is made, the fleshly queen stars should be removed. odzi s*** Align Fletchery Late Concrete What do you think is the vegetable one in the सब्सक्राइब करता है और इसका जो रियल डाइगनोसिस जो वाद ही क्या जा सकता है वायरस की सुख्ष्म धर्षिय प्रेक्षणों के परिक्षणों के पस्याद क्या जा सकता है इस रोह जो पर फैधुजद्य अग रोकारक है वे इक प्लिहाइड्रक ये सिल्क वर्म के सरीन मेद नहीं करता है यह वैरोस मीडगट के उत्तकौमắn में बहु गुनित होता है यह संक्या में व्रद्धी करता है जिसे ग्रसिक है की से बाद्यम से यह एक्सक्रीट हो जाता है इस प्रकार यह सोर्स और इंफ्रेक्शन का कारण बनता है कि यह जो है मुख के द्वारा संक्रमन को बढ़ाता है इसे रोकने के उपायों में जो रजिस्टेंट सिल्क वाम की रेसे सोती है उनके प्रयोग किया जाए रियरिंग रूम के बरतान और उपकरान को अच्छी तरह से असंक्रमित किया जाए अच्छे स्वस्थ अच्छे और स्वस्थ जो सिल्क वाम होते है उनकों और स्वस्थ पत्यां जो होती है मलवे सहतूत की वो ही खाने के लिए दी जाए अनुकूलतम प्रिस्थितियों में रिसम के कीट का पलंज किया जाए यह प्रिस्थितिया तापमान आधरता की हो सकती है जो फीसेस होता है डिजीज लार्वे और डेड बोडिज होती है उसको कंपोस्ट के रूम दूर ले जाके फेल्ड ओप किया जाए और हाइड्रो कलो मुटिकलिका व memorized लेडीज मुटिका बडिस्योच के लार्वेट निए्टि क्वuais street दिंव लेट वे इसुटकूलतम फ्रिस थाह और हाइड्रूल के लेड मुटिकलिक लार्वे बेडर्या को शर्ण चूर्य में अधर ट सिर्कूलिक लेड ढ्रिस्य बार्यर बालिध यह और दूसरी जो फ्लाच्री की कंडिशन है उसमें आंत्रिय क्षती जब हो जाती है तो उसका फिजियोलोजिकल डिस्तरबेंस हो जाता है जिसके कारण इसमें जीवानों की व्रद्धी हो जाती है यदि इन लार्वों को बुरी क्वालिटी के या निम्न गुणगरता वले सहतूत की पत्या खानए के लिए दी जाये तो रावबे की डिस्कर्ट हो जहता है जिसके श्कलेशन की होती है जिसके कारण गट में यह मुक्निय का होता है ऐसा प्रतीकूल स्ट्रेप्टोकाइब से बैक्टेरिया एरियोगीनिस बैसे लस्के बैक्टेरिया और प्रोटियस ग्रूप के बैसिलाई जो अटे कर देते हैं जो जो लार्वे हो तब यह रोग में होता है नेक्स्ट जो कंडिशन है वो कहला थी है बैक्ter टिरिली इंत केस्ट This disease is caused by toxins of some bacilli bacillus थूरीनी जयंचिछ where the larvae attacked by this toxin become unconscious later soften becomes darkest and finally rot up. The infection occurs orally and can retain the toxicity as long as for the seven years in some cases. The counter measures are the disinfection of the rearing room and instruments. Bacterial intoxication की एक इस्तिती बनती है इस रोग में, इस condition में जो जिवानों के द्वारा जो विश उत्पन किया जाता है, वो इसका कारण बनता है, और जो जिवानों विश उत्पन करता है, उसका नाम है Bacillus thurigenesis, लार्वा पर जब यह जिवानों अटेक करके विश का निर्मान करते हैं, तो लार्वे को अनकॉंसियस कर देते हैं, बाद में यह सॉप्टन हो जाता है, डार्की हो जाता है, और फाइनली रोट अब हो जाता है, इन्फेक्शन इसका मुख से होता है, इसकी टॉक्सिसी जो होती है, विश की वो साथ वर्सों तक रहती है, कुछ केसे में, इसके काउंटर मेजर्स भी, रियरिंग, रूम और इंस्टूमेंट्स को ऐसंक्रमित करना के क्या ज़कता है, सेप्फुसीमिया, इस इसकी जोता भाद़्सूमिक्ट्सूम्ό swapped यंसन Means इसकी इसकी न्जफजसूमूम, जबादिटम्चेर्व में भी, जबाद리ंस reheんな जबूमम, जबादिशूमित्म्स, चुर्दूम्स थबाद स्हित्स, the infection is caused the wound of the skin counter measures the rearing tools and rearing houses should be kept sterilized the disease cases should be kept away and put into the fermenting compost during the period of egg laying the temperature humidity of the room should be maintained in proper order especially at the lower range of humidity septicemia rohka bacillus megatherium bacillus proteus bacillus prodigiosus bacillus pyocyanus नामक जिवानों के silkworm के blood में संक्रमन के कारण होता है यह इसे रोग जो है बहुत कम पाये जाता है लेकिन जब भी होता है तो भेंकर के शत्ति पहुंचाता है प्यूपा और मौत को अंडे उत्पादन की शम्ता को बहुत घठा देता है इसका infection तवचा पर पाई जाने वाले गावों से होता है और इसकी रोगताम के उपायों में रियरिंग रूम के यह फर्मेंटिंग कंपोस्ट से उनको फर्मेंटिंग कंपोस्ट में रहा जा सकता है अंडे देने के समय ताप पाना और आदरता की जो परिस्टित्या वो अनुकूलतम होने चाहिए Green Muscaridine Green marcasting it is a fungal disease of the silkworm and there are a number of muscaridine in silkworm but only green muscaridine is speak area prescina has been noticed to affect the larvae of the silkworm in vietnam the infection may be observed at the third and the fourth study of the silkworm in the beginning stage a big black spot is observed on the ventral side the green tube of fungus develop into the mycelia in the blood and bear cylindrical spores which are separated from mycelia and further from mycelia which bear cylindrical spores again thus all the organs of the silkworm are attacked by this fungus disturbing their normal functioning as a result the disease larvae do not mold and finally die countermeasures the rearing room tools and utensils should be disinfected the disease larvae and their fishes should be peeled into the compost of to kill the germs the rearing bed should be kept dry as much as possible to prevent the germination of the corneidia fungus green muscaridine green muscaridine the cavity tienes referent must Vadim ост its green muscaridine but city वह नोटिस की गई है ग्रीन मस्कार्डिन इस पी कैरिया प्रेसीना नामक कवक के द्वारा होती है इस प्रकार विएतनाम में सिल्क वोर के लारवे इस कवक से संक्रमित पाए गया है इन्फेक्शन इसका संक्रमन तीसरे और चौते स्टिड्या के सिल्वार्म को करता है प्रारिम्बिक अवस्ता में यह एक बड़ा काला स्पोर्ट जो है इसके लारवे के वेंटर साइड में बनाता है जिसमें से ग्रीन नलिका निकलती है यह फंगस ग्रीन नलिका के रूप में डवलप होता है जो इसका मैसीलिया होता है इस मैसीलिया इसका बलेड में बलता है जिस पर सिलिंड्रिकल या बेलन के आकार के स्पोर्स बनते हैं यह स्पोर्स मैसीलिया से प्रतक हो जाते हैं और और फंगस जो होता है जो लार्वे के नॉर्मल फंक्शिंग या कारिय चेलता है उसको डिस्टर्ब करता है जिसके प्रिणाम सवरूप एस को निर्जिलिकरत कर दिया जाए जो डिजीज लार्वे और उनके फेसेस को है उसको फिल्ड इंटु दी कंपोस्ट टू किल जर्म के दिया जाए जो होती है उसको साफ सुत्रा रेका जाए जाकि इसके कवक के जो जर्मी कॉनिडिया का जर्मिनेशन है पंगस का उसको रोग दिया जाए यह टॉपिक हमारा ड से ट्रंगलाल कोठारी राज के माविद्याले राज समन्त और सम्राज प्रत्री राज के माविद्याले भीम से मैं प्रेम सिंग चौन से आचारिय प्राणी सास्त्र एक बार पुने धन्यवाद